नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। बुढ़ापे में आमदनी की गारंटी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भारत सरकार द्वारा एक योजना चलाई जा रही है, जिस योजना के अंतर्गत आप आवेदन करके अपने बुढ़ापे को सिक्योर कर सकते हैं, यानी कि बुढ़ापे में भी आप पचास हज़ार रुपये तक की पेंशन प्रति माह अपने बैंक खाते में प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, इस योजना का लाभ सभी को नहीं दिया जाएगा। कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो इस योजना के अंतर्गत आवेदन करके अपने बुढ़ापे में पचास हज़ार रुपये तक की पेंशन प्राप्त कर सकते हैं। इस योजना का लाभ किन लोगों को दिया जाएगा और कौन आवेदन करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं, इसके बारे में आज आपको डिटेल वाइज में जानकारी दी जाएगी। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। अगर आप भी प्राइवेट सेक्टर में कार्य करते हैं, काम करते हैं और रिटायर होने के बाद फाइनेंशियल सिक्योरिटी अपने बुढ़ापे को सिक्योर करना चाहते हैं, तो आपके लिए ये sarkariyojana एक बहुत ही काम की है। यह स्कीम सिर्फ इनकम टैक्स बचाने के फ़ायदे ही नहीं देती, बल्कि नौकरी से रिटायर होने के बाद हर महीने तय रकम की गारंटी भी देती है। अगर आप सही योजना बनाकर इस स्कीम में इन्वेस्ट करें तो बड़े आराम से हर महीने पचास हज़ार रुपये तक की पेंशन घर बैठे आप आराम से प्राप्त कर सकते हैं। इस पेंशन स्कीम को लंबे अवधि का इन्वेस्टमेंट माना जाता है। इसमें आप नौकरी करते हुए थोड़ा-थोड़ा करके पैसा जमा कर सकते हैं, जो कि retirement होने के बाद लाभार्थी को दिया जाता है। पेंशन स्कीम में जमा हुए रुपए इन्वेस्टर को दो तरीके से दिए जाते हैं। आपका, आप इसका सीमित हिस्सा एक ही बार में निकाल सकते हैं, जबकि दूसरा हिस्सा पेंशन के लिए जमा रहता रहेगा, जिससे दोस्तों एन्यूटी यानी कि एन्यूटी खरीदी जा सकती है। एन्यूटी खरीदनी पड़ती है। एन्यूटी खरीदने के लिए जितनी अधिक रकम आप छोड़ेंगे, आपको रिटायर होने के बाद उतनी ही ज़्यादा रकम पेंशन के रूप में मिलती रहेगी। अब पचास हज़ार रुपये पेंशन के लिए लाभार्थी को क्या करना होगा, कैसे पचास हज़ार रुपये पेंशन बुढ़ापे में प्राप्त कर सकते हैं, वह जानने से पहले योजना के बारे में कुछ ज़रूरी बातें जानना आपके लिए बेहद ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। पेंशन स्कीम में दो प्रकार के अकाउंट खोले जाते हैं, समझिएगा दोस्तों। बात करते हैं पहले प्रकार के बारे में, यानी कि पहले प्रकार के अकाउंट जिसे nps tier 1 के नाम से जाना जाता है, जबकि दूसरे प्रकार के अकाउंट को nps tier 2 के नाम से जाना जाता है, कहा जाता है। अगर कोई retirement के फ़ायदे पाना चाहता है तो उसके लिए टीयर 1 अकाउंट ही विकल्प बहुत अच्छा माना जाता है। टीयर 1 अकाउंट मुख्य तौर पर उन लोगों के लिए जिनका पीएफ जमा नहीं होता और वह retirement के बाद फाइनेंशियल सिक्योरिटी चाहते हैं, उनके लिए टीयर 1 माना जाता है। इस प्रकार के अकाउंट यानी कि nps tier 1 को retirement के हिसाब से ही तैयार किया गया है। इसमें आप कम से कम पाँच सौ रुपये जमा कर अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, खुलवा सकते हैं। retirement के बाद आप एक बार में साठ फीसदी तक रकम निकाल सकते हैं। बाकी चालीस फीसदी रकम में एन्यूटीज़ खरीदी जाएगी, जो कि हर महीने की पेंशन के रूप में नियमित आय का साधन सुनिश्चित करता है। nps के टीयर 1 में अकाउंट में दोस्तों कंट्रीब्यूशन पर कंट्रीब्यूशन पर और विड्रॉल दोनों पर टैक्स से छूट के भी लाभ इसमें दिए जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए, कंट्रीब्यूशन की बात करें तो nps tier 1 account में मामले में अकाउंट होल्डर को इनकम टैक्स एक्ट अस्सी सी के तहत यानी कि एक दशमलव पाँच लाख रुपए तक और अस्सी सी सी डी यानी कि वन बी के तहत पचास हज़ार रुपये के टैक्स डिडक्शन का लाभ भी लाभार्थियों को मिल पाता है, उन्हें दिया जाता है। वहीं nps tier 1 account से निकासी की गई पूरी रकम को टैक्स से छूट मिलती है। हालांकि एन्यूटी से होने वाली कमाई पर टैक्स की देनदारी भी बनती है। इस कमाई को आपकी अन्य सभी कमाइयों में जोड़कर आपका स्लैब निर्धारित किया जाएगा और उसी के हिसाब से ही इनकम टैक्स भरना होगा। अब मान लेते हैं कि आप टीयर 1 के होने के बाद nps से साठ फीसदी हिस्सा एक बार में निकाल लेते हैं और चालीस फीसदी बचे हिस्से का इस्तेमाल एन्यूटी खरीदने में कर लेते हैं। इस स्थिति में हर महीने पचास हज़ार रुपये पेंशन पाने के लिए आपको दो दशमलव पाँच करोड़ रुपए का फंड तैयार करना होता है। ऐसे होने पर आप retirement के बाद साठ फीसदी यानी कि एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए एक बार में निकाल सकेंगे, जबकि बाकी एक करोड़ रुपए से एन्यूटी खरीदी जाएगी। दोस्तों एन्यूटी यहाँ पर खरीदी जाती है। इसके बाद इसमें बताया गया है कि सालाना एन्यूटी रेट छः फीसदी मानकर गणना करें तो इस स्थिति में आपको हर महीने पचास हज़ार रुपये पेंशन मिलती रहेगी। अगर आप अधिक हिस्से से एन्यूटी खरीदेंगे तो इससे कम से कम फंड यहाँ पर जो है वह आपका बन जाएगा।
इसमें कम फंड से भी जो बात है वह बनती रहेगी। यहाँ पर आपको जो लाभ है मिलता रहेगा। nps स्कीम का खाता आप किसी भी बैंक में खुलवा सकते हैं। यह योजना पूरे भारत में लागू है। अधिक जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी बैंक से संपर्क कर सकते हैं, वहाँ पर अपना खाता ओपन करा सकते हैं, जो भी बैंक आपके नज़दीक होता है। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।